हेलो Friends, आप सब कैसे हैं? मैं आशा करता हूं आप सब बढ़िया होंगे। आज मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आया हूं। YEIDA की जो रेजिडेंशियल प्लॉट स्कीम आई है RPS 7 2023, उसमें कितने एप्लीकेशन हर Plot Size में आ चुके हैं वो मैं बताऊंगा, ताकि आपको हेल्प मिले कि आप डिसीजन लेने में कि आपको किस में प्लॉट भरना चाहिए, किस में विन रेशो कम है, ताकि आपका प्लॉट निकल जाए। तो बढ़ते हैं इस वीडियो की तरफ। अगर आप नए हैं हमारे चैनल पे तो Subscribe Channel को जरूर करें और इस वीडियो को लाइक जरूर करें, क्योंकि हमें बहुत मेहनत लगती है इस वीडियो, ऐसे videos को बनाने में। तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, Subscribe करें, ताकि हमें भी पता चले कि हमारा दर्शकों को क्या अच्छा लग रहा है। और अपने कमेंट्स ज़रूर, फीडबैक ज़रूर शेयर करें कमेंट सेक्शन में, ताकि हमें भी पता चले। और अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है एप्लीकेशन भरने में तो हमारा एक पूरा डिटेल्ड वीडियो है, मैंने इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया और ऊपर आप आई बटन में भी देख सकते हैं। इस वीडियो में मैंने पूरा कवर किया कि कैसे भरना है आपको एप्लीकेशन, और कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर पूछ सकते हैं। तो आइए बढ़ते हैं इस वीडियो की तरफ। तो जैसे कि पता है आपको, ये RPS 7 2023 की एप्लीकेशन जो आ, आ, भरे जा रहे हैं वो 8 अगस्त को ओपन हुई थी और ये 1 सितंबर 2023 तक चलेगी स्कीम। डेट ऑफ ड्रॉ है 18 अक्टूबर 2023। आइए बढ़ते हैं हर प्लॉट वाइज देख लेते हैं हर सेक्टर में कितने प्लॉट हैं। तो Sector 16 में जैसे बात करें तो 120 स्क्वायर मीटर, एक सौ बासठ स्क्वायर मीटर, 200 स्क्वायर मीटर और 300 स्क्वायर मीटर है। ये ब्लॉक डी, ई, एफ और जी में है। नंबर ऑफ प्लॉट्स की बात कर लेते हैं तो 120 और एक सौ बासठ के तो थोड़े थोड़े प्लॉट्स हैं, 200 और 300 के बहुत अच्छे खासे प्लॉट्स हैं, 300 और 200। ये कारण ये है कि ब्लॉक जी जो बन रहा है वो एकदम नया कट रहा है इस बार, वो इसी ही स्कीम में आया है। ब्लॉक डी, ई और एफ तो पुराने हैं तो इसलिए इसमें थोड़े बचे हुए प्लॉट्स हैं, लेकिन ब्लॉक जी है वो थोड़ा एकदम ही नया मतलब ब्लॉक बन रहा है, तो इसलिए इसमें सबसे ज़्यादा प्लॉट्स आए हैं। Sector 17 और 20 की बात कर लेते हैं। Sector 17 में छोटे प्लॉट्स हैं 120, एक सौ बासठ और 200 स्क्वायर मीटर के। प्लॉट्स की संख्या बात कर लें तो 76, 162 और 82 है। बड़े प्लॉट्स जो हैं वो Sector 20 में, जो कि 500, 1000 और 2000, ये पुरानी स्कीम के जो बचे हुए प्लॉट्स हैं वो चल रहे हैं, और इसमें 24, 13 और 19 प्लॉट्स हैं। तो टोटल प्लॉट्स की जैसे बात कर लेते हैं तो ग्यारह सौ चौरासी प्लॉट्स आए हुए हैं इसमें, है ना। आ, ये तो आपको पता होगा। अब बढ़ते हैं ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक में कि कितने प्लॉट्स आ, कितने एप्लीकेशन आ चुके हैं हर में। तो ये रही हमारी टेबल जिसमें हमने पूरा डेटा डाला है। तो एक एक करके अपन बात कर लेते हैं। जैसे साइज ऑफ प्लॉट है 120 मीटर का, इसमें 194 जैसे मैंने बताया था उतनी एप्लीकेशन प्लॉट्स है टोटल, और टोटल कॉस्ट रहेगा उनतीस लाख बावन हज़ार। ये चौबीस हज़ार छः सौ का सर्कल रेट बेसिस पे है। अभी आपको 10% रजिस्ट्रेशन मनी EMD देनी है जो कि रिफंडेबल होती है। इसके साथ पाँच सौ नब्बे रुपये फीस प्लस जीएसटी लगता है, वो रिफंडेबल नहीं होती। तो पाँच सौ नब्बे रुपये आपके फी फॉर्म की फ़ीस लगेगी और साथ में आपको ये दस परसेंट EMD देना होगा। ये 120 मीटर का Sector 16 और 17 में जैसे कि मैंने आपको बताया था। अब इसमें टोटल नंबर ऑफ एप्लीकेशन की बात करें जो आ चुकी है वो है 47,571।
तो ये विन रेशो बनाती है 245 का। विन रेशो कैसे निकालते हैं? ये बस निकालते हैं नंबर ऑफ एप्लीकेशन को डिवाइड करते थे नंबर ऑफ प्लॉट से। तो ये आपको बता देती कि हर एक प्लॉट के लिए कितने लोगों ने अभी तक एप्लीकेशन डाली है। तो ये 245 का है। ये टोटल नंबर ऑफ एप्लीकेशन डाली है इन्होंने, अभी तक EMD जमा कराया नहीं, ये नहीं पता है। टोटल एप्लीकेशंस कितनी आई है वो बता रहे हैं हम। तो 245 एक प्लॉट, हर एक प्लॉट के लिए 245 लोगों ने एप्लीकेशन डाली है। जितना बड़ा ये नंबर उतने ज़्यादा एप्लीकेशन है, यानी कि उसमें कम चांस है निकलने के। तो विन रेशियो जिसका कम होता है वो भरते हैं तो ज़्यादा चांस बन जाती है मैथ्स के अनुसार। बाकी आपकी लक पे बात कर रहता है कि कौन सा निकले ना निकले, लेकिन मैथमेटिक्स के अनुसार जिसमें कम विन रेशो उसमें ज़्यादा चांस बन जाती है, क्योंकि उसमें कम एप्लीकेशन आई है पर प्लॉट के बेसिस पे। अब एक सौ बासठ स्क्वायर मीटर की बात कर लें तो इसमें 260 प्लॉट्स थे, ये भी Sector 16 <laughs> और 17 में दोनों में है। और नंबर ऑफ एप्लीकेशन की बात करें तो इसमें आई है 24,516, तो इसका विन रेशियो बनता है 94। ये बहुत ही अच्छा है, मतलब 120 तो छोटा प्लॉट था तो अफोर्डेबल हो जाता है लोगों के लिए, इसलिए इसमें विन रेशियो ज़्यादा है। लेकिन यहाँ पे देखें तो बहुत अच्छा विन रेशियो मिल रहा है 94 का ही। 200 स्क्वायर मीटर में 466, इसमें सबसे ज़्यादा प्लॉट्स है इस स्कीम में, और ये भी Sector 16 और 17 में, ज़्यादातर तो Sector 16 में है जो नया ब्लॉक कट रहा है। इसकी नंबर ऑफ एप्लीकेशन की बात करें तो 27,000 से ऊपर चली गई है, 27,448। लेकिन विन रेशियो की बात करें तो 59 ही है, तो मतलब पर प्लॉट पे के बेसिस पे अगर देखें तो कम एप्लीकेशन आई है, 59 एप्लीकेशन आई है। तो ये बहुत ही अच्छा असर है कि 200 में प्लॉट करें विन रेशियो बहुत कम है। अब 300 स्क्वायर मीटर की बात कर लें तो ये 208 प्लॉट्स हैं और ये Sector 16 में है सिर्फ। पिछली स्कीमों में Sector 18 और बाकियों में भी आए थे, लेकिन इसमें सिर्फ Sector 16 में है इस स्कीम में। और इसमें एप्लीकेशन की बात करें तो 22,494 एप्लीकेशन आई है और इसका विन रेशियो बनता है 108 का। तो ये इन दो से थोड़ा ज़्यादा है 300 का, लेकिन 108 भी फिर भी बढ़िया है। 108 एप्लीकेशन हर एक प्लॉट के लिए ऐसे निकाला जाएगा। 500 जो बड़े आ गए, ये सारे Sector 20 में आ गए, तो इसमें 24 प्लॉट्स हैं Sector 20 जैसे मैं बताया, और इसमें नंबर ऑफ एप्लीकेशन है 4344। विन रेशियो देखें तो 181, ये बनता भी है 181, थोड़ा बहुत सबसे अच्छा खासा देखा जा सकता है, मतलब 245 के बाद 181 बनता है। ये कारण ये है 500 मीटर का Sector 20 में है, तो आप बाकी का सेक्टर डेवलप हो गया तो ये जल्दी से आपको डेवलप मिलने की उम्मीद रहती है, और फिर आपको जल्दी से इसको बेच भी सकते हैं या अपना घर बनाना चाहे तो वो कर सकते हैं। तो इसमें जिनके पास इतना पैसा है 1 करोड़ 23 लाख, तो ये भरने में वो सोचते हैं कि हमें जल्दी मिल जाएगा क्योंकि Sector 20 पुरानी अलॉटमेंट के सेक्टर्स है, तो ये सेक्टर डेवलप हो रहे हैं और इनको प्लॉट जल्दी मिलने की संभावना रहती है, तो इसलिए इसमें रेशियो भी अच्छा आ जाता है। फिर हज़ार की बात करें तो इसमें टोटल प्लॉट 13 हैं और इस ये भी Sector 20 में, और इसमें एप्लीकेशन आई है 2095 और इसका विन रेशियो बनता है 161 का।
2000 में सिर्फ 19 प्लॉट्स हैं और ये भी Sector 20 में, और इसमें 1645 एप्लीकेशन आई है, <coughs> सॉरी, जिसमें विन रेशो बनता है 87 का। तो ये आपने को हमने बताया सारे विन रेशो कितने कितने बन रहे हैं, क्या क्या कॉस्ट है हर प्लॉट की साइज़ की और कौन से सेक्टर में। अगर अपन विन रेशो के हिसाब से देखें तो सबसे अच्छा विन रेशो बन रहा है 59 की, जो कि 200 स्क्वायर मीटर के में है। तो अगर आप 200 स्क्वायर मीटर का भरते हैं तो आपको सबसे अच्छा उम्मीद बनती है कि आपके निकल जाए। लेकिन आप अपने <coughs> सॉरी आप अपने बजट के अनुसार जाइएगा, सिर्फ विन रेशो के बेसिस पे डिसाइड ना करें कि कौन सा प्लॉट भरें। आप अपना बजट देखें, आपको कौन सा साइज़ पसंद है उसके अनुसार जाएंगे, कौन सा सेक्टर पसंद है, और फिर आप विन रेशो को भी एक कंसिडरेशन में ले सकते हैं कि जिस विन रेशो में कम नंबर है, जैसे 59 जो भी आप कंसिडरेशन में ले रहे हैं उसमें कम जो नंबर है उसके बेसिस पर आप डिसाइड कर सकते हैं कौन सा प्लॉट भरें। तो आशा करते हैं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, ये डेटा आपको अच्छा लगा होगा। आप लाइक जरूर करें ताकि आप फ्यूचर में भी ऐसे वीडियो, क्योंकि यूट्यूब अगर आप हमारे इसको लाइक करेंगे तो यूट्यूब को पता चलेगा और आपको फ्यूचर में भी हमारा कंटेंट आपको बताता रहेगा। Subscribe भी करें और नोटिफिकेशन को क्लिक कर लें ताकि कोई भी आप फ्यूचर में ऐसा वीडियो मिस ना करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you और अपने फीडबैक जरूर शेयर करें कमेंट में। बाय।